गंगा को देश का सबसे पवित्र नदी कहा गया है। शास्त्रों की यदि बात करें तो ये कहा गया है कि गंगा जैसी कोई नदी नहीं है, मोक्षदायिनी नदी है। ये कहा जाता है कि लोग अपने जीवन काल में यदि गंगा स्नान कर लें तो उनके जो पाप हैं वो समाप्त हो जाते हैं। गंगा जल का ग्रहण कर लें तो उनका देह पवित्र हो जाता है, मन पवित्र हो जाता है। और यदि उसे सर पे लगा लें तो उनकी जो पाप आत्माएं हैं, जो उनकी दुष्ट आत्माएं उनके विचरण करने वाली हैं, वो दूर हो जाती हैं। लेकिन इन सबों से इतर हम अभी गंगा घाट पे हैं। उस गंगा घाट पे जहाँ एक सबसे अच्छी बात जो देखी जा रही है वो ये कि गंगा पहले से साफ़ हुई है। वजह ढेरों हैं, लेकिन इन वजह में एक सबसे बड़ी वजह जो बताई जा रही है वो ये कि फैक्ट्रियों के बंद होने से होने वाले जो डिस्चार्ज हैं, जो उनके गंदे पानी थे, उनका गंगा में न आना, ये सबसे बड़ी कारण है। हम तलहटी को दिखाना चाहेंगे आपको कि तलहटी पे आप ध्यान से यदि देखिए तो छोटे-छोटे मछली के बच्चे तैरते हुए नज़र आ रहे हैं। ये पहले नहीं दिखा करते थे और इसके पीछे की वजह सिर्फ ये है कि पहले से गंगा साफ़ हुई है। बात हम गंगा के इतिहास की कर लें, गंगा की बात कर लें, तो निश्चित तौर पे हम आपको एक बार फिर हम गंगा के लहरों को दिखाएंगे। वो लहरा जिसे निर्मल कहा जाता है, वो लहर जो पहले से स्वच्छ है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात वो है कि लोग न तो यहाँ नहाने वाले हैं, न ही नाव का कोई अटखेलियाँ हैं। और सबसे बड़ी जो बात है कि ये धीर और गंभीर, या ये कहा जाता है कि गंगा जिस ढंग से शांत मानी जाती है, वो अपने प्रतिरूप में है। पूरे यदि बात कर लें हम इस सफाई का, तो निश्चित तौर पे ये सफाई पहले से अच्छा है। और इस लॉकडाउन का जो तमाम लोग परेशान हैं, हैरान हैं, उस हैरान और परेशान की एक जो सकारात्मक पहलू है वो ये कि गंगा पहले से साफ़ हुई है। यदि हम आंकड़ों की बात करें तो आंकड़ों के हिसाब से पहले गंगा का जल कहीं से भी पीने योग्य नहीं हुआ करता था, लेकिन अब ये जल पीने योग्य है, या ये कहा जा सकता है कि पहले से ये साफ़ हुआ है। बात यदि हम पौराणिक करें तो भागीरथ ने माँ गंगा को पृथ्वी पे आह्वान किया था, कठोर तपस्या किए थे और कठोर तपस्या के बाद उन्होंने भगवान ब्रह्मा के कमंडल से इन्हें पृथ्वी पे अवतरित करने का निमंत्रण दिया था और उनके बेग को सहने के लिए भगवान शंकर ने अपने जटाओं में माँ गंगा को बुलाया था। लेकिन जिस भगीरथ ने अपने पूर्वजों को तारने के लिए माँ गंगा का आह्वान किया था, आज वही गंगा निश्चित तौर पे अपने तारने के इंतज़ार कर रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि गंगा को न केवल आज तक पवित्र बनाया जा सका, बल्कि ढेर सारी योजनाओं और परियोजनाओं के बावजूद गंगा अभी भी जस की तस है। शुक्र ये है कि लॉकडाउन के कारण गंगा पहले से ज़रूर कुछ साफ हुई है। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ संतोष ओझा।
Alright, I am planning to come with a brand new world again.